वह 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 चाहे खंडे से करते रहूं अच्छा रुक रुक कितने जोर समारा मैंने तो बोला जुकेगा नहीं आपने तो लिटा दिया भाबी जी कैसे हो नमस्ते आज हमारे पडोसी हमारे घर में कैसे आ गए आउ बैठो अरे नहीं बैठना नहीं है मेरे आईफॉन का चार्जर खराब हो गया था अगर आपके पास चार्जर है तो मेरा फॉन चार्ज कर दो आईफॉन अरे भाई साहब क्या मजा करते हो इतना महंगा फॉन हमने ढंक से देखा तक नहीं है इसका चार्जर कहां से होगा हमारे पास माफ करना हमारे पास इसका चार्जर नहीं है मैं चार्ज कर दूँगा लाओ इधर दो तू कैसे चार्ज कर देगा पागल हो गया है क्या बेटा आइफॉन है वो हाथ भी मत लगा न अरे भाई साहब करने दो होश्यार है आपका लड़का ले बेटा चार्ज कर दे अरे भाई साहब क्यों दे रहे हो इतना महंगा फॉल मत दो उसको खराब कर देगा मेरे को आता है इसको चार्ज करना ये हैं दो तार इन दो तारों को मुबैट से डिरेक्ट लाइट में जोड़ दूँगा फिर देखो अभी चार्ज होना सुरू हो जाएगा फिर कहोगे वा बेटा वा बिट्टो बड़ा होश्यार है तू अब पता नहीं था तो इसमें मेरी गलती है अरे नहीं बेटा मेरी गलती है ना ना मेरी है मेरी है नहीं हुआ चारड्ड अरे हां अभी तो लाइट गई है जैसे ही लाइट आएगी यह चार्ज होना शुरू हो जाएगा ठेख है मैं थोड़ी देर मा आता हूँ सब्जी ले लो सब्जी सब्जी ले लो ले लो ताजय अच पाजय सब्जी ले लो तुम्हारे बेट मों गई और कहां गई पैसे दो क्या पैसे देख को बोल रही है दिन भर खाते रहते हो अरे खुछ को देख खा खा के मोटी भैस हो रही है क्या बोला क्या बोला आपने क्या बोला कि क्या बोला बोला मैंने बोला तु खा खा के मोटी भैस जैसी हो रही है मैं भैस जैसी हो गई हूँ यह सुनने सा पहले मैं मर क्यों नहीं गई है यह सुनने सा पहले मैं मर क्यों नहीं गई है सब्जी ले लो सब्जी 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 भैया आप ही बताओ क्या मैं मोटी भैस जैसे हूँ बता दो, बताओ ना भहिया, अरे भहिया, बतादो, खड़े क्यों हो, बतादो, चुप क्यों हो, अरे बताओ ना, अरे मुह तो खोलो, कुछ तो बोलो, उरूरूरूरूरूरू, बताओ भहिया, चुप, चुप, उसको बोलने तो दे, आप बहुत खूपसूरत हो, सुन्दर हो अरे भाई साहब आप भाबी जी को मोटी मोटी क्यों बोल रहे हो देखो कितनी सुन्दर है पतली है ब्यूटिफुल है देखा मैं सुन्दर हूँ अंकल आपको आपके पापा की कसम सच बताओ मेरी मम्मी कैसी दिखती है अरे यार इसने कसम क्यों दे दी अब सच बोलना ही पड़ेगा हाँ भाई साहब सच कह रहे हैं आप बहुत मोटी हो भैस जैसी सकल देखो कितनी बेकार है हाँ हाँ मैं हूँ मोटी हो गई हूँ तो सादी से पहले क्यों नहीं सोचा एक दिन मेरी बीवी मोटी हो जाएगी ले आते को दूसरी बीवी जो कम-कम खाती हमेशा प अगल हो गई है क्या अरे भाबी जी वाँ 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 करना छोड़ो ये बताओ क्या दू आलू टमाटर प्याज बैगन भिंडी गोभी क्या दू बताओ सब कुछ है तू चले जाए हाँ से वरना मैं तेरा सर फोड़ दूंगी भाजी हाँ से मेरा मोबाइल चार्ज अब ही लाइट नहीं है जैसे ही लाइट आईगी ये चार्ज होना सुरू हो जाएगा कितना अच्छा कुट्टा है आज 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 पापा मुझे भी ऐसा ही कुट्टा चाहिए अरे भाई साहब बच्चे है अब बच्चे जित महीं करेंगे तो कौन करेगा बिट्टू तुझे कुट्टा पसंद है हाँ हाँ पसंद है पसंद है तो तू रख ले, ले ले, ले, मेरा कुटा है तू अब, आजा, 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 मतलब है तेरा बस एक बार और कह दो तुझे पसंद है तो रख ले मज़ा जाएगा अब बोलना लड़की भी रख ले अब बच्चे जिद नहीं करते ता कौन करता है आज कल तू बहुत बिगड़ गया है अरे मारूमत मैं समझाता हूँ बेटा इधर बोल आज के बाद मम्म पापा जो कहेंगे मैं वो करूंगा बोल हाँ पापा जो कहेंगे मैं वो करूंगा लेकिन पहले मुझे एक मिर्च खानी है मिर्च खानी है पागल हो गया है क्या मुझे मिर्च खानी है खानी है तो खानी है मैं तेरे ठपर मार दूंगा अरे बच्चा है जित कर रहा है ले खा मिर्च खा खा अरे भाई साहब जाटो मत खा बेटा खा तेरा मन है तो खा पहले एक मिर्च आप खाओ फिर मैं खाऊंगा लिज अंकल एक मिर्च खा लो लिज अंकल बस एक मिर्च जिद नहीं करेंगे तो कौन करेगा अब तू खा मिर्च खा खा रहा हूं मेर्च लग गई मुझे मेर्च नहीं खानी है जो मेर्च मुझे खानी थी वो तो आप खा गई यह वाली खाते वो तो मेरी थी लाइट आ गई मेरा मोबैल चार्ज हुआ मैं घर जा रहा हूँ हो गया चार्ज चुप तुने अंकल का मोबैल फोड़ दिया मेरा मोबैल फोड़ दिया मेरा मोबैल दे मैं कुछ नहीं जानता मेरा मोबैल दे मैंने पहले ही बोला मत दे मोबैल नहीं बच्चा जिद नहीं करेंगे तो कौन करेगा बच्चा होशियार है मोबाईल चार्ज कर देगा अब अब फोड़ दिया हो गया ना चार्ज निकल निकल मेरे घर से निकल कौन सा मोबाईल कैसा मोबाईल कोई मोबाईल नहीं निकल मेरे घर से बाहर निकल निकल